नमस्कार किसान भाई हो, मैं परविन सेनी, आज मैं आपको जो हमारे किसान भाई जो हैं, वो नेट हाउस बनाते हैं, फिर उसमें बैड किस्त परकार से तियार करने रहते हैं, उसके बारे मैं जानकरी दूँगा, ये जो हमारा एक एकड का पूरा नेट हाउस जो है, ये बन यह एक पोल से दूसरे दूरी जो आट मिटर है इसकी इस तरफ से बना रहे हैं तो तो टोल जो एक कोलम यह आट मिटर में जो हमारे बैड आ रहे हैं जो नंबर वो बैड आ रहे हैं वो पांच बैड हम इसमें ले रहे हैं तो जो बैड की जो ऊपर से नीचे दिखाईए जो बैड के जो ऊपर से जो चोड़ाई है यह लगबग 90 cm के आसपास रख रहे हैं हम लगबग 3 फिट के आसपा की जो यह आप बया बना रहे हैं तो आप ने च्डर छली मेने देखा है कि गजा पर मुंनके अधर की मया न घरती है आपने दूसरी यह बैड बना सकती है उसस तरीके से और एक बार में यह जुटाई भी कर दिया आपके साथ ही और बैड भी बना देती बहुत तो इस मसीन के बारे में कुछ बता हैंगे आप आईए एक वाद आप यह दिखा यह बैड इतना अच्छा बैड बना है अजय इसके बारे में मशीन के बारे में जान कर दीजिगा कैसे कहां से लिए क्या अढ़ी आया या बेरवरम बारिस हो जाती है बहुत प्राब्लम खड़ी होती है बैड मेकर कोई था नहीं है ताव कि जो गीली मिट्टी में बैड बनाते है तो उस चक्कर से तरह की सही तरीके से दमाग लगाते हैं फिर उसका कहके तो रूटाबेटर ख़ीद के पीछे से फिरिम बनाते हैं यह बैड मेकर बनाया है तो गीली मिट्टी में जुताई भी करता है आज यह एक बार दिखा दीजे थोड़ा करीब से किस तरीके से है यह पीछे से नीचे से इदर से कि जो मिट्टी माली जुताई के समय थोड़ी टाइट हो जाती है तो उसके दोनों काम को यह एक साथ कर देता है तो जो मिट्टी हलकी रहती है क्योंकि जब रोटावेटर चलता है तो मिट्टी हलकी हो जाती है तो यह बहुत आसानी से आपके बैड जो है तयार कर देता है तो कि इसमें हम आपको दिखाएंगे अभी किस तरीके से बैड बना रहे हैं अभीais को मशीन को जो है compris तरीके से बैड तयार हो रहे हैं तो दोस्तों यह देखिएगा अब हम allora बनाने इसर्ड कर रहे हैं यह देखिए किस तरीके से लो बना रहे हैं एक इस से इस मसीन का ये फायदा है कि जोदी आपके गेले मिट्टी भी है तो उसमें भी थोड़ा बैड़ बहुत अच्छे तरीके से बना देते हैं यह देखें देख सकते हैं याँ तो बहुत बहुत धन्यवाद किसान वायों आपका वीडियो देखने के लिए और यदि किसी परकार के जानकार चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजेगा